Hi everyone, welcome to PhD Jobs and Admission. आज के इस वीडियो में मैं आपसे hnb Garhwal University के पीएचडी एंट्रेंस एग्जामिनेशन से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन शेयर करूंगी, जैसे इस यूनिवर्सिटी के पीएचडी एंट्रेंस एग्जामिनेशन को कैसे प्रिपेयर करना है, इस एग्जामिनेशन को कैसे क्रैक करना है, इसके एप्लीकेशन फॉर्म की डेट क्या होगी, एग्जामिनेशन फॉर्म की डेट्स क्या होंगी, इससे रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियो में शेयर करने वाली हूँ। सो आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आप देख रहे हो, this is the official notification from HNB Garhwal University. इस नोटिफिकेशन में उन्होंने ये बताया है कि उनके पीएचडी एंट्रेंस एग्जामिनेशन के जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो ट्वेंटी सेकेंड दिसंबर को ही रिलीज हुए हैं और इनके जो लास्ट डेट होगी ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म को सबमिट करने की वो होगी आपकी फिफ्टीन जैन ट्वेंटी ट्वेंटी टू और आपके जो भी करेक्शंस होंगे एप्लीकेशन फॉर्म में वो सिक्सटीन से एटीन जैन के बीच में होंगे। आपको करेक्शन करवा लेना है। एंड then आपका जो एडमिट कार्ड है वो फर्स्ट फेब को डाउनलोड होगा। फर्स्ट फेब से आप आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हो। Then date of entrance test, आपके एंट्रेंस टेस्ट की डेट होगी सिक्स्थ फेब 2022, जो कि संडे को होगा। सो, इन्होंने इस नोटिफिकेशन में ये भी बताया है अगर कोई चेंजेस होते हैं इस शेड्यूल में तो वो आपको इस यूनिवर्सिटी के वेबसाइट पर बता देंगे। सो, जब भी इस यूनिवर्सिटी पे कोई एग्जाम से रिलेटेड नोटिफिकेशन आती है तो मैं आपको वीडियो के थ्रू बता दूंगी। These are the very important dates, आपको ये सारी डेट याद रखनी है। Then second, आपको जो ये लिंक है H N B G U admission dot smart dot E D dot in, इस लिंक को ओपन करना है। Then यहाँ से आप लॉग इन कर सकते हो और ये जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दी है, सो आप वहाँ से इस पेज को एक्सेस कर सकते हो। एंड then यहाँ पर आप देख रहे हो पीएचडी एंट्रेंस एग्जामिनेशन से रिलेटेड इन्होंने कुछ Prospectus आपके साथ शेयर करा है। Then यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये Prospectus आपकी स्क्रीन पर ओपन हो जाएगा, जिसमें कि उन्होंने ये बताया है कि जो hnb Garhwal University के जो पीएचडी एंट्रेंस एग्जामिनेशन में कितने सब्जेक्ट्स में आप पीएचडी कर सकते हो, जैसे school of agriculture, science, commerce, education, engineering, management, law, ये सारे सब्जेक्ट में आप पीएचडी कर सकते हो। Then आपको स्क्रॉल डाउन करना है। सो, यहाँ पर कुछ आपको कैंडिडेट्स के लिए इंस्ट्रक्शन गिवन है, आपको ये सारे इंस्ट्रक्शन एक बार पढ़कर जाना है। Then नीचे आपको स्क्रॉल डाउन करना है। Then यहाँ पर आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया गिवन है, पीएचडी प्रोग्राम में एडमिशन लेने के लिए आपका क्या एलिजिबिलिटी होना चाहिए। सो आपके जो मास्टर्स डिग्री है उसमें आपको मिनिमम 55% मार्क्स होना चाहिए। अगर आप S T, S C, O B C category में बिलोंग करते हैं तो आपका मिनिमम 50% होना चाहिए। Then उन्होंने एडमिशन प्रोसेस से रिलेटेड भी आपके साथ कुछ इन्फॉर्मेशन शेयर करी है। Then यहाँ पर उन्होंने फीस बताया है। अगर आपकी कैटेगरी जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस है तो आपकी फी होगी 700। एससी, एसटी में अगर आप अप्लाई करते हो तो आपकी फीस होगी 350।
देन इसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स है, जैसे कि हमने अभी डिस्कस कर लिया है, तो ये डेट इन्होंने फिर से आपको बताया है, सो आपको ये डेट याद रखनी है। स्क्रॉल डाउन करना है आपको नीचे, तो इस यूनिवर्सिटी के कुछ फोर सेंटर्स है और उनके कोड्स यहाँ पर गिवन है, जैसे Srinagar, New Delhi, Dehradun and so on. And नीचे आपको अगेन इंस्ट्रक्शन गिवन है, आप यहाँ से इंस्ट्रक्शन रीड कर सकते हैं। देन इस पेज पर उन्होंने जो जो सब्जेक्ट है आपका, सब्जेक्ट के हिसाब से उन्होंने आपको सीट्स बताया है, कौन कौन से फैकल्टी में कितने सीट्स अवेलेबल है। जैसे इंग्लिश में एट, हिंदी में थ्री, कॉमर्स में एट, और ज्योग्राफी में सिक्स, जियोलॉजी में फोर। इसी तरीके से आपको सारा एक बार देखकर चले जाना है। एंड देन इस यूनिवर्सिटी के टोटल 150 सीट्स अवेलेबल है। सो 150 सीट्स अभी भी अवेलेबल है। आप अभी भी इस यूनिवर्सिटी के एंट्रेंस एग्जामिनेशन फॉर्म ऑनगोइंग है, अब अभी भी इस यूनिवर्सिटी के एप्लीकेशन फॉर्म को फिल कर सकते हो। देन आपको ऊपर जाना है, पेज नंबर थ्री पर आपको आना है। पेज नंबर थ्री पर उन्होंने आप यहाँ पर एडमिशन प्रोसेस बताया है कि आपको इस यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने के लिए आपको कौन कौन से प्रोसेस और कौन कौन से स्टेप्स फॉलो करने हैं। जैसे कि मैंने आपको क्राइटेरिया बता दिया है कि आपको मिनिमम 55% होना चाहिए, अगर आप कोई कैटेगरी में बिलोंग करते हैं तो आपको मिनिमम 50% होना चाहिए। देन उसके बाद यहाँ पर उन्होंने बताया है कि आपका जो एंट्रेंस एग्जाम का पेपर होगा वो दो सेक्शंस में डिवाइडेड होगा, section one and section two. Section one आपका रिसर्च मेथोडोलॉजी पर बेस्ड होगा, जिसमें टोटल आपका रिसर्च मेथोडोलॉजी 50 मार्क्स का होगा। एंड जो सेक्शन बी होगा आपका वो सब्जेक्ट स्पेसिफिक होगा, जि, जिस भी सब्जेक्ट में आप पीएचडी कर रहे हो, जैसे इंजीनियरिंग, कॉमर्स, मैनेजमेंट, लॉ, वो आपका सेक्शन बी होगा। और सेक्शन बी जो कि आपका स्पेसिफिक सब्जेक्ट होगा उसमें भी आपका सेक्शन बी 50 मार्क्स पर बेस्ड होगा। देन नीचे आपको स्क्रॉल डाउन करना है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो आपको ये एग्जाम क्वालिफाई करने के लिए अगर कोई आप कैटेगरी में बिलोंग करते हो तो आपको 45 होगा। देन जर्नल के लिए 50%, तो मिनिमम आपको 50% स्कोर ही करना है इस पीएचडी एंट्रेंस एग्जामिनेशन में, तभी आप पीएचडी के लिए अप्लाई कर सकते हो। एंड देन आपका जो सेकेंड पार्ट होगा, अगर आप पीएचडी एंट्रेंस एग्जाम को क्वालिफाई कर लेते हो देन आपको इंटरव्यू प्रोसेस होगा। इंटरव्यू और वाइवा आपका 30 मार्क्स का होगा। इस तरीके से आपका 70 मार्क्स आपका एंट्रेंस एग्जाम पर होगा और 30 मार्क्स का आपका इंटरव्यू प्रोसेस होगा। एंड देन जैसा कि मैंने आपको बताया आपका जो पेपर है वो दो सेक्शंस में डिवाइडेड है। सेक्शन वन आपका रिसर्च मेथोडोलॉजी पर बेस्ड है और इसमें 50% मार्क्स है। इसलिए हमने आपके प्रिपरेशंस के लिए रिसर्च मेथोडोलॉजी का कंप्लीट कोर्स लॉन्च करा है, जिसमें हम आपको full syllabus video lectures, full syllabus notes, 10 full syllabus mock test and 700 plus practice MCQs PDF provide करेंगे in both the language Hindi as well as in English. So ये जो हमारा स्टडी मटेरियल है रिसर्च मेथोडोलॉजी का, ये हमने हमारे एक्सपीरियंस के बेसिस पर और जैसे पीएचडी एंट्रेंस एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं उसके बेसिस पर हमने ये सारा स्टडी मटेरियल प्रोवाइड करा है आपको।
जिसमें जो नोट्स हैं हमारे उसमें जो एग्जाम में पॉइंट पूछे जाते हैं उसको हमने हाईलाइट कर कर बताया है। और मॉक टेस्ट, अगर आप मॉक टेस्ट देते हो तो आपकी बहुत अच्छी तरीके से प्रैक्टिस हो जाएगी। सो मैं आपको गारंटी देती हूँ, अगर आप हमारा ये जो रिसर्च मेथोडोलॉजी का कोर्स है, आप इस कोर्स को फॉलो करते हो तो आपको रिसर्च मेथोडोलॉजी के लिए और कोई मटेरियल फॉलो करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। रिसर्च मेथोडोलॉजी की सारी गारंटी हमारी होगी। हम आपको रिसर्च मेथोडोलॉजी के लिए प्रिपेयर करवाएंगे और हमको गारंटी देते हैं अगर आप हमारा ये जो स्टडी मटेरियल है इसको एक वीक में कंप्लीट कर लेते हो तो जिससे कि आपका जो टाइम है वो आप आपका सेक्शन बी पर लगा सकते हो। सेक्शन बी जो कि आपका सब्जेक्ट स्पेसिफिक होता है, तो सेक्शन बी का मैं आपको ये सजेस्ट करूंगी कि सेक्शन बी के लिए आप आपके पोस्ट ग्रेजुएशन के स्टडी मटेरियल फॉलो करिए। इनकेस आपके पास सेक्शन बी का स्टडी मटेरियल नहीं है तो हम सेक्शन बी का स्टडी मटेरियल भी प्रोवाइड करते हैं। अगर आपको हमारा ये कोर्स ज्वाइन करना है तो आपको इस नंबर पर हमें कॉन्टैक्ट करना है and fee for the course is just 499। And thank you for watching this video.